ओम शांति। आज आपका सतानवे दिन का वरदान और आज इस महावाक्य में परमपिता परमात्मा शिव बाबा आज हमें याद दिलाते हैं कि परमात्मा धरती पर जब आते हैं तो हमें एक टीचर बन करके, एक सदगुरु बन करके शिक्षा देते हैं। कौन सी शिक्षा? वो शिक्षा जिससे कि हम मुक्ति को पा पाएँ। आज हम सारी आत्माएँ आपस में संबंधों में फंस कर करके बंधन में फंसी हुई हैं। कोई किसी पदार्थ के साथ में, कोई किसी चीज़ के साथ में, कोई ही अपने शरीर के प्रेम, शरीर के मोह के साथ में, कोई अपने बच्चों के साथ में, कोई अपने पति, कोई अपनी पत्नी, कोई किसी संबंध के साथ में, कोई धन दौलत के साथ में, कोई घर बार के साथ में, मैंपन और मेरेपन में फंसी हुई है और उससे मुक्त होने का राज हमें पता ही नहीं है, क्योंकि हम अपने आप को ही भूल चुके हैं। सोचिए जरा, अगर परमात्मा करके वो राज का खुलासा करे, जिससे कि हम आत्माएँ हल्की होती जाएँ और हमारे अंदर शक्ति बढ़ती जाए और हम हर कार्य में सफल हो और हमारे कर्म भी संपूर्ण पवित्र बने और हमारी कर्मेंद्रियों के ऊपर, आँख, कान, नाक, मुख के ऊपर कंट्रोल आ जाए। जो सोचा वही बोला, गलती से कुछ गलत ना बोला, देखते हुए भी अच्छी चीज़ें देखी, कुछ बुरी चीज़ें नहीं देखी, सुनते हुए भी अच्छा सुना, कुछ बुरा ना सुना, तो मन कितना शांत हो जाएगा और हम परमात्मा के साथ उनके शांति धाम वापस जा पाएँगे। तो देखें आज बाबा कहते क्या हैं, परमात्मा कहते क्या हैं इस वरदान में। बाबा कहते हैं देह अभिमान के त्याग द्वारा। देह अभिमान बस दो चीजें हैं। अगर मैं अपने आप को शरीर समझूं तो मुझे शरीर और शरीर की दुनिया और शरीर के संबंध याद आएँगे। मामा, भतीजा, काका, चाचा, ये सब याद आएँगे, है ना, बहू याद आएगी। देह अभिमान के कारण ये सब कुछ होता है। लेकिन अगर मैं अपने आप को आत्मा समझूं तो मुझे कौन याद आएगा? आप समझ गए, परमपिता परमात्मा, ज्योतिर्बिंदु। तो बस इतना ही फर्क है अपने आप को आत्मा समझना या अपने आप को शरीर समझना। शरीर के ऊपर नाम है, मैं अपने आप को शरीर के नाम से याद करूँ तो मुझे धन दौलत, मेरी सर्टिफिकेशन, सारी चीजें याद आएँगी। लेकिन अगर मैं अपने आप को आत्मा समझूं तो क्या मैंने परमात्मा से वो सर्टिफिकेट पाया है अभी तक, उनका बच्चा कहलाने लायक? तो सोचें जरा। तो बाबा कहते हैं देह अभिमान के त्याग द्वारा, तो इसका अभिमान त्यागे तो तो हम परमात्मा के पास आए। भक्ति में हम पूजा पाठ तो करते हैं, जिसने ज्यादा भक्ति करी, जिसने ज्यादा पूजा पाठ किया, जिसने ज्यादा धन दान किया, हम सोचते हैं हम भगवान के निकट हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं उससे जप तप यज्ञ से तुम मुझे पा नहीं सकते। ये गीता में ही लिखा गया है और बाकी धर्मों में भी, उनके शास्त्र में भी लिखा हुआ है।
जब तक मैं स्वयं आकर के तुम्हें आत्मिक ज्ञान ना दूँ, अपना स्व का परिचय ना दूँ, तब तक तुम मुझे पहचान नहीं सकते हो। तो परमात्मा कहते हैं, उसके लिए क्या है? पहचानने के लिए क्या है? पहले आँखों के ऊपर से पर्दा तो हटाएँ। ये आँखें बंद हो तभी तो ये आँखें खुले। तो बाबा कहते हैं, देह अभिमान के त्याग द्वारा श्रेष्ठ भाग्य बनाने वाले सर्व सिद्धि स्वरूप भव। सारी सिद्धियाँ प्राप्त हो जाती है, सुख शांति प्राप्त होने की, भविष्य को अपना जो आपका मार्गदर्शन देना है, उसकी सारी प्राप्ति हमें मिल जाती है। तो किस दिशा में चलना है? तो बाबा कहते हैं, विस्तार में देह अभिमान का त्याग करने अर्थात देही अभिमानी बनने। देही अभिमानी मीन्स देह को भूल करके आत्मा की याद, मैं एक आत्मा हूँ। और आत्मिक नज़र से हर किसी को देखना, हर किसी से एक्शन में या हर किसी के साथ में कर्म में आना, बोलचाल में आना, देख में आना। तो बाबा कहते हैं, देह अभिमान का त्याग करने अर्थात देही अभिमानी बनने से बाप के सर्व संबंध का, अब परमात्मा के सारे संबंध, शरीर के संबंध भी कितने सारे हैं ना, कोई आपका चाचा है, कोई आपका पिता है, कोई आपकी माँ है, कोई बच्चे हैं, आप किसी की बहू हो, आप किसी के बीबी हो, ये सारी चीज़ें संबंध आ जाते हैं यार। लेकिन जैसे मैं अपने आप को आत्मा समझूं तो सारे संबंध किसके साथ जुड़ जाते हैं? सारे संबंध पिता के साथ, परमात्मा। तो तुमेव माता स पिता तुमेव, आपको तो पता ही है, माता पिता बंधु सखा साजन सजनी सब कोई परमात्मा बन जाते हैं। ये युक्ति है किसके लिए? मुक्ति पाने के लिए, ताकि हमारा किसी से कोई इच्छा ना हो और हम सबकी सेवा कर पाए और हमारा किसी के साथ में मन मोटाव ना हो कि उसने मेरे से क्यों नहीं बात करी अच्छी से, उसने मुझसे बात क्यों नहीं करी, बहुत समय से हम आपस में नहीं मिले हैं, याद आती है उनकी, वो मेरे संबंधी सारी चीज़ें हट जाएँगी। तो परमात्मा कहते हैं सिर्फ मेरी याद रहेगी। तो यह अनुभव ही संगम युग का श्रेष्ठ भाग्य है। इस युग का विधाता द्वारा मिली हुई इस विधि को अपनाने से वृद्धि भी होगी। वृद्धि किसमें? अपने गुणों में, शक्तियों में भी होगी, और हम और आत्माओं को भी इस ज्ञान के द्वारा परमात्मा से जोड़ पाएँगे और सर्व सिद्धियाँ भी प्राप्त होंगी। सिद्धियाँ कौन सी? क्रोध के ऊपर काबू करना, अहंकार के ऊपर काबू करना, ईर्ष्या द्वेष घृणा के ऊपर काबू करना, आलस्य अलबेलेपन के ऊपर काबू करना। तो ये सारी क्या है? सिद्धियाँ। और कर्मेंद्रियों के ऊपर भी काबू कर पाना। देहधारी के संबंध व स्नेह में तो अपना ताज, देहधारी मतलब कि शरीरधारी के संबंध में वह स्नेह में, उनसे प्यार में अपना ताज, तख्त और अपना असली स्वरूप सब छोड़ दिया। परमात्मा हमें सतयुग में ले जाते हैं। सतयुग से आते आते फिर हम नीचे द्वापर युग में आए त्रेता के बाद में, और द्वापर युग में हम देहधारियों से मोहब्बत करना शुरू कर दी हमने। तो परमात्मा कहते हैं उस समय तुमने क्या किया, अपना ताज भी छोड़ दिया, रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़ दी। प्योरिटी का ताज दिखाते हैं देवी देवताओं के पीछे, वो प्योरिटी को भी तुमने छोड़ दिया देहधारी से मोहब्बत करके, देह से शरीर से प्यार करके। और साथ ही साथ अपना तखत, तखत मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी, सारा राज्य भाग्य सब कुछ छोड़ दिया है ना। और साथ ही साथ अपना असली स्वरूप सब छोड़ दिया। असली स्वरूप क्या, आत्मिक स्वरूप को भी छोड़ दिया। हम भूल ही गए, हमने अपने शरीर को पहचाना शुरू किया, अपने आप को उससे रिलेट करना शुरू किया और देहधारियों से संबंध बनाना शुरू किया, और उसके लिए हमने अपना सब कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ताज, तख्त, धन दौलत छोड़ दी। सोचिए कितने अंधे हो चुकी थी हम आत्माएं। तो परमात्मा कहते हैं तो क्या बाप के स्नेह में देह अभिमान का त्याग नहीं कर सकते? कितना मीठे प्रकार से परमात्मा याद दिलाते हैं, समझाते हैं हमें, बिना डांटे हुए, बिना कुछ करे हुए, पुचकार करके। तो क्या हमने इतना बड़ा त्याग नहीं कर सकते क्या परमात्मा के लिए कि देह अभिमान को त्याग करें और अपने आप को आत्मा समझे दिन भर? इसी एक त्याग से सर्व भाग्य प्राप्त हो जाएंगे। आप सोचिए, इसको बस प्रैक्टिस करें कि मैं एक आत्मा हूं, मैं शरीर नहीं, तो आपके मन के अंदर शांति आनी शुरू हो जाएगी, सारा भाग्य आपको मिलेगा। और खुद ही सोचें किस प्रकार की आत्माएं जाएंगी सतयुग में, स्वर्ग में, हेवन में, जिनको देह का अहंकार हो, देह की चीजें याद आए, या जो आत्मा अभिमानी और हर किसी को आत्मिक दृष्टि से देखे। तो आप खुद सोचें किस धर्म की आत्माएं स्वर्ग में जाएंगी? क्या वो हिंदू होंगे, मुस्लिम होंगे, सिख होंगे, ईसाई होंगे, कि जो स्व के धर्म, आत्मिक धर्म में टिकी हुई आत्माएं होंगी, एक दृष्टिकोण से देखने वाली? क्योंकि सतयुग में एक धर्म, एक राज्य, एक भाषा ही होती है। तो इसी के साथ में आज का आपका दिन शुभ हो। इसके बारे में गहरी चिंतन करें आप और स्वस्थ रहें, घर के अंदर रहें। ओम शांति।